भारत के एक व्यस्त शहर में दो लड़के रहते थे, Rohan और Arjun, जो एक दूसरे से बिल्कुल अलग थे, जैसे दिन और रात। Rohan साहसी था, हमेशा रोमांच की तलाश में रहता था, जबकि Arjun शांत और विचारशील था, जिसे अक्सर किताबों में डूबा हुआ पाया जाता था। हालांकि वे स्वभाव में अलग थे, लेकिन उनकी दोस्ती बहुत गहरी थी। लड़कों ने अपने मोहल्ले में एक भव्य जुलूस देखा। लोग मधुर भजन गा रहे थे, खुशी से नाच रहे थे और भगवान krishna की मूर्तियां लेकर चल रहे थे। उनकी जिज्ञासा बढ़ी और वे उस जुलूस के पीछे पीछे चलने लगे। यह जुलूस उन्हें एक सुंदर ढंग से सजाए गए मंदिर तक ले गया, जिसके प्रवेश द्वार पर ISKCON लिखा हुआ था। अंदर जाते ही उन्हें एक शांत माहौल ने घेर लिया, जहां अगरबत्ती की खुशबू और भक्तिमय संगीत की ध्वनि गूंज रही थी। उन्होंने देखा कि भक्तगण aarti कर रहे थे, जो कि देवता को प्रकाश अर्पित करने की एक विस्तृत विधि है। लड़कों ने एक अजीब सी शांति महसूस की जो उन पर छा गई थी। एक भक्त, हरिदास नामक, उनकी रुचि को देखकर उनके पास आए और एक मुस्कान के साथ उनका स्वागत किया। उन्होंने उन्हें अनुष्ठानों के महत्व और srila prabhupada द्वारा स्थापित iskcon की शिक्षाओं के बारे में बताया। उन्होंने भगवद गीता के बारे में बात की, जो प्राचीन शास्त्र है और भक्ति योग के दर्शन अर्थात भक्ति के मार्ग की शिक्षा देती है। Rohan krishna की लीलाओं और उनकी दिव्य कहानियों से प्रभावित होकर स्वयं को मंदिर की ओर आकर्षित महसूस करने लगा। दूसरी ओर Arjun भगवद गीता की गहन शिक्षाओं और उसके जीवन, कर्तव्य और आध्यात्मिकता पर दिए गए उपदेशों से मंत्रमुग्ध हो गया।